साथियों नमस्कार एक बार फिर आपके पीश टाक्टर जित्यान कुमार फार्मासिस्ट ट्रेनिंग मास्टर साथियों आज हम आपके पीश बात करेंगे कैपोटिल सी ऑइंटमेंट साथियों कैपोटिल चन्लिकड की कमप्पणीर उसका प्रोड़क्ट है साथियों, जो सब से फेमस ब्न हैं को वेट का इन्वरो प्रोड़क्त करेंगे सबसे पहले जानेंगे डिस्रिप्शन के बारे में कि यह कंबिनेशन ऑइंटमेंट है क्या साथी साथ इसके इंपार्टन यूजेश की बात करेंगे साथी और काईपार्ट तिल वर्क कैसे करता है बाड़िमे और कंट्रा इंडिकेशन की हम बात करेंगे प्रिकेशन की बात करेंगे में में साथी सब्सेपहले जाने बिस्रिप्शन कााईपार्टिल你有ush Óint With prescription साती हो यह सीडियूल-एच की प्रिस्किप्शन मेडिसन है हाइविंग एक कमबिनेशन आफ मेडिसन दैटी यूज़ फार दी ट्रीट्मेंट अफ पिसोरियासिस जिसको हम सोराइसिस भी कहते हैं साती हो यह पिसोरियासिस यह स्वराइसिस में जो इस्तमाल करने वाला उसको ठीक करनैं के लिए सिसकोर इस्तमाल किया जाता है साथी भी टेटी होएट प्ली साफ्टनिंग दी स्कीन और यह क्या था स्कीन को साफ्ट बनाता है और साथियों यह जो है कैपोटल सी जैसा कि अभी हमने बताया है काइंबिनेशन क्रीम है यह जो है कैल्सी पोट्रियोल साथियों यह तो डिस्क्रिप्शन की बात होगे यूजर्स की बात करेंगे साथियों इसका सोराइसिस में इस्तमाल किया जाता है पी इसमें साइलेंट है साथियों इसमें साथियों होता क्या है कि इसकी में रेडनेस हो जाती है सूजन आ जाती है कहने का मतलब है कि इचिंग होने लगती है रेडनेस आ जाती है और स्वैलिंग हो जाती है साथियों और इसमें क्या होता है कि कहने का मतलब है इसकी प्राबलम हो जाती है और इसमे जनकर पर you an to get any एक टीक्र करने के लिए का की इस्तमाल किया जाता है कि इसको लगा सकते हैं साथिशआध के लिए लेक धियर से अखित के लिए D और साति हो एक इसका हेडन जो है इसका हम यूज बताएंगे विटिलिगो कभी कभी डॉप्टर इसको अपने विवेक से इस्तमाल करते है जिनको गिस शफेद दा कहते हैं उसमें भी इस क्रीम का इस्तमाल किया जाता है साथियों ये तो यूजेस की बात होगा, इस साइड इफेट की बात करेंगे, इसको लगाने से साथियों क्या होता है कि कुछ लोगों में ये देखा गया है कि इचिंग और रैस पड़ जाते है या जलन होने लगता है, ऐसे केस में इसका सेवन पंद करने अधरवाइस नहीं होता है, साथियों इसको बहुत हई डोज लगाने से, क्योंकि इसमें स्तिरोड मी मिला है बहुत जाधा दिन में चार-पार बार लगाने से और इस तरह से, उसमें क्या होता है इसकी इर्इटेसन होने के चांस है, या फिर हाइपर slash sensitivity जो है होने के चांस होते है, तो इस तर पालती एक हरे स्भीटाइबं में काम all दिख्यानी का रूप है साथी साथ क्या करता है It works by reducing the overproduction of skin cells कहने का मतलब है iskin में क्या होता है कि जो cells होते है वो बहुत ज़ाधा बनने लगते है overproduction होने लगता है तो overproduction को यह रोपता है साथी साथ क्या करता है यह cream dead skin को निकाल के उसको जो है balance करता है कहने का मतलब है ब्लॉडब करता है जो कि जो ये इस तरह से बוכते क्शुचाइब उसको हम प्रोश्टा ग्लेंड मेंर कह सकते हैं make the skin red, swelling and itching और इससे क्या होता है कि मतलब प्रोष्टा गिलैंडीन की वज़ा से जो है क्या होता है कि सरीर में जो है skin में itching होने लगती है, swelling आ जाती है साथी साथ क्या होता है, skin red हो जाती है उसको जो है block करने से certain chemical messenger ये समस्याएं दूर हो जाती है तो इस तरह से ये work करता है साथी हो इसके contraindication की बात करेंगे तो अगर इसके formula जो इसमें मिला है calcium potriol और probitasol आपने पहले इस्तमाल किया है और आपकी skin को suit नहीं करता है, कहने का मतलब है hypersensitive है, तो इस दवाई का सेवन ना करें, तुरंत ही अपने डॉक्टर को बताएं साथी हो प्रिकासन की बात करेंगे not to be applied on the face pregnant and lactation mothers साथी हो इसको चहरे पे नहीं लगाना है साथी साथ क्या होगा, pregnant and lactation mothers को इसका इस्तमाल नहीं करना है, साथी हो composition की बात करेंगे, जैसा कि अभी हमने पहले भी बता दिया था साथी साथ फिर से एक बार बता रहे है calcifotriol जो इसमें है 0.005% weight by volume मिला है and clobitazole propionate 0.05% weight by volume मिला है और वाकी ointment basis के अंदर मिला है साथी हो brand की बात करेंगे जैसा कि सुरूई में हमने बताया था तो co-weight C जो की canbro pharmaceutical का company का है इसी का brand जो है alternate brand है market में आसानी से मिल जाएगा and pacitrex C जो की sun pharmaceutical का है same composition का brand है market में मिल जाएगा and calabsor C calabsor by कौन pharmaceutical company का है and साथी हो capotil C जो की हमारे पास needless pharmaceutical company का ये brand है साथी हो यूज एंड डोज की बात करेंगे साथी हो तो जहां भी skin में विकार है जैसा कि जहां पर psoriasis है या skin में dandruff है या skin disease है वहां इस्तमाल करना है इसको तो कैसे करना है वहां पर fresh water से skin को जो है साफ करके किसी towel से उसको जो है dry कर लेंगे फिर हाथ को धुल के उसको उंगली पे लगा के पतली पतली layer उसके जो है लगा देंगे और उससे क्या होगा कि उसको लगा रहने देंगे दिन में दो बार इसको लगाना है इस तरह से फिर उसके बाद जो है लगाने के बाद इसको हाथ को साबुन से धो लेंगे ताकि इसको किसी वज़ा से आख या मूँ में ना लगे तो सातियों इसी साथ विराम देंगे किसी तरह की क्वेरी है आप हमें जरूर कमेंट करें साथी साथ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें सातियों नमस्कार